रामनगरी द्रेता यूग जैसी सजी है भविता देखते ही बन रही है चहों और उल्लास का महल है अपने राम के स्वागत में रामनगरी का कोना कोना आलो कि भोटा है योगी सकार के पाच्वे दीपो उस सब की शुरुवात आज से हो रही है मुख्य आयोजन 3 नमंबर को होगा इस दिन मा सर्यू का 9 डाग दीपो से शुरंगार किया जाएगा आयोजन ती नाम एक नया विश्व रिकॉर्ड बन जाएगा यूपी में मुख्य विपक्षे दल समाजवादी पार्टी के मुख्या खलेश यादव ने ऐलान किया है कि वह विदान सबाचुनाओं नहीं लढ़ेंगे उन्होंने एक निजी चैनल से बाचीट के दोरान ये बयांतिया कि श्यादव विदान परिशत सदस रहें उनके इस एनान से या इस पस्ट हो गया है कि इस बार वीवा विदान परिशत के जरिये ही सदस बनेंगे जोलेलाल पार्क में चल रहे है विकास्ती पोटसव की चौती शाम लखनवी तहजीब तार-तार हो गए रैपर बाच्शा को सुनने के लिए हजारों की तादाब में लोग जुट है जिने नियंतरित करने में पुलिस को एल हो गए आति उत्साहित युवाओं ने कुर्सियों के लिहाव का बंडल बना कर चीप गेस्ट नीरज बोरावा मेर सयुकता भाटिया की ओर तक पिर गे यही नहीं धीर में लड़कियों से चिर्खानी भी हुई पर पुलिस मूग दर्शक बनकर अफसरों की सेवादारी में जुटी रही दब्रदेश के दिविन ब्लॉकों में बनाए गया क्लेस्टर में शामल गावों में सोंवार से करोना टिका करन के शिविल लगेंगे इन कलेस्टर के गावों को तीन हिस्टे में बाक्ना टिका करन किया जाएगा और उसी हिसाब से उनकी संक्षा की जाएगी शोशल मेडिया पर हुई ट्रोलिंग के बाद सविसाची ने अपना मंगल सूत्र का विज्यापन वापस ले लिया है उन्होंने सविसाची को 24 घंटे का अल्टिमेटर्स दिया था जिसके बाद परविवार देर रात सविसाची ने अपना याद विवादित विज्यापन हटा दिया है बाजार की भाव के अनुसारा 24 कैरेट सोना 47,975 रुपए प्रती 10 ग्राम पर विक्राए वही 22 कैरेट गोल्ड प्रती 10 ग्राम का दाम 47,783 रुपए है वहीं चांदी की बात करें तो यह 64,508 प्रती किलो विक्राए है एके 47 भारती सेना का बुन्यादी हत्यार है, स्वधेसी पर में इस हत्यार को अपग्रेट करेंगी जिससे या काम करने में और विज़्जादा आसान हो जाएगी अभी या कमपनी छोटी संख्या में AK47 को अपग्रेड करेगी लेकिन बाद में इससे और और आडर भी मिल सकते हैं मुमई में ड्रग्स मामले में को लेकर अब भाश्पा और NCP आमने सामने हैं NCP नेता और महरास्ट की मंत्री नवाब मलिक के बयान पर पूर मुकमंत्री दिवेंद्र पड़नवीत ने तीखा पलटबार किया है कोट ने कहा कि जो पंचिनामा दाकिर किया गया है वा मौके पर नहीं भरा गया है इससे उसमें दिखाई गई वसूली पर संदे है आदेश में कहा गया है कि सिर्फ वास्ट चैट से यह साबित नहीं होता है कि अजीद कुमार नहीं ड्रक्स की सप्लाई की थी यूपी के मुखमंत्री योगी ने भी अखलेश यादों पर हमला बोला है उन्होंने कहा कि सपक रास्ट रद्यक्ष का बयान अत्यन शर्मनाख है सरदार वनलबाई पटेल भारत की एकता और अखंडता की शिल्पी है कलसपा प्रमुक की विजभाजन कारी मानसिक्ता सामने आ गई है जब उन्होंने जिन्ना को समकक्ष रख के सरदार वनलबाई पटेल की तुलना की